अब मैं आपको एक्सराइज 6.8 बताती हूं जिसमें हमने मल्टिप्लिकेशन तो करी लिये हैं लेकिन अब वर्ट प्रोब्लम वाले कुछ कोशिंस करेंगे फिर्स इसमें the cost of a shirt is रुपीश 775 find the cost of 62 such shirts एक shirt की cost कितनी है 775 और 62 ऐसे ही 62 shirt की cost कितना मुल्य होगा पूछ रहे तो अब लिखेंगे आप इसमें से फिर्स्ट कोशिंस कॉस्ट ओफ वन शर्ट कितनी है 775 कॉस्ट ओफ कितने है 62 shirts 775 multiply by 62 वन के दिया और ज्यादा की बूचित आपको क्या करना है multiply करना है अब हम multiply करेंगे 775 multiply by 62 2 से डिवाइड करेंगे 2 फाइफ जा 10 वन केरी 2 से अब फॉर्टिन और वन फिफ्टिन 5 वन केरी 2 से अब फॉर्टिन और वन फिफ्टिन अब हम 0 लगा देंगे यहाँ पर क्योंकि इसका जब expanded फॉर्म करते है 62 का 60 प्लस 2 तो यह 0 यह बली 0 के लएगी ठीक है अब उसके बाद देखें आब 6 5 जा 30 30 का 0 3 केरी 6 7 जा 42 और 3 45 5 4 केरी 6 7 जा 42 और 4 46 अब इनको क्या करदेंगे प्लस करदेंगे 0 0 0 5 0 5 5 5 और 5 10 10 की 0 1 केरी 1 और 1 2 2 और 6 8 4 ओनली 4 जाएगे तिह कितना आ जाएंगे 48,050 रुपीज नेक्स देखें आप इसका साइकिन इसी तरह है कॉस्ट ओफ ए फैन इस रुपीज 3,000 फाइंड दा कॉस्ट ओफ फिफ्टिन फैन्स एक पंखे का मुल्य किता है 3,000 तीन जार रुपे और ऐसे ही कितना है 15 पंद्रा फैन्स का पंखों का मुल्य उसने पूछे अब हम 3rd number करेंगे सेकिन आप कर लोगे वोई multiply है 3,000 को 15 से multiply करना है 3rd number question देखे A train runs at speed of 110 km per hour How far will it reach in 5 hours तो आप लेक होगे In cover distance In 1 hour A train runs at speed of 1 hour या इस तरह से लिख दो या इस तरह से The train Covered Distance In 1 hour कितनी है 110 Kilometer The train Covered Distance In 5 hour 5 गंटों में 110 Multiply by 5 अब 5 को 0 से multiply किया तो 0 आप इसे इस तरह से भी कर सकते हैं अलग से लिखेंगे 500 5 जीरो जीरो 5 वन्जा 5 5 वन्जा 5 550 Kilometer इसके इसके बाद आप देखेंगे इसका 4th number question भी ऐसे ही है इसमें इसमें एक cinema hall में 1200 seats है तो ऐसे ही 528 cinema halls में कितनी seats होंगी 1200 से 528 को multiply कर देंगे 5th number question देखे How many seconds are there in 5 minutes तो सबसे पहले आपको वो पूछ रहा है 5 minutes में कितनी seconds होती है तो सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए कि 1 minute में कितने seconds होते हैं 4th number question देखे 5th number देखे 1 minute is equal to 60 seconds और कितने minutes के लिए पूछ रहा है 5 minutes के लिए पूछ रहा है तो 5 minutes में 60 multiply by 5 यहां पर multiply करके दिखाएंगे 60 multiply by 5 5, 0, 0, 5, 6, 0 30 तो कहा लिखेंगे 300 seconds इसी तरह इसका 6th number question देखे the monthly income of Raju's father is rupees 9,075 find his total income in one year वो कह रहा है Raju के father की monthly मेने की एक मेने की income कितनी है 9,075 और वो one year में कितना रुपे कमाता है तो आपको सबसे पहले तो क्या पता होना चीए कि one year में कितने month होते हैं ठीक है आप लिखेंगे इसबसे पहले one year one year is equal to 12 months अब इसमें आप लिखेंगे सबसे पहले monthly income of Raju's father या ऐसे लिखो one month income of Raju's father six number question one month income of Raju's father कितनी है 9,075 12 months income of Raju's father आप क्या करेंगे 9,075 को 12 से multiply करेंगे तो यहां multiply करके दिखाएंगे आप 9,075 multiply by 12 तो यहां multiply करें 2,5 जा 10 10 की 0 1 केरी 2,7 जा 14 और 1 15 15 का 5 1 केरी अब 2,0,0,0,0 और 1 एड किया तो 1 2,9 जा 18 1 को 5 से multiply किया तो 1,5 जा 5 1,7 जा 7 1,0,0 1,9 जा 9 अब इनको क्या कर देंगे हम प्लस कर देंगे 0 का 0 5 और 5 10 1 केरी 1 और 1,2 2 और 7 9 8 का 8 1 और 9 10 तो अब कितनी होगे इसकी 12 मंत में इनकम 1,08,950 इस तरह आप क्या लिख सकते हो इनके multiply करके इनके आंसर निकाल सकते हो उसके बाद आप देखिए 7 नमबर में क्या है वो टोईज एक फैक्टरी टोईज प्रोड्यूस कर रही है 4,685 आप 1 येर में कितने करेगी तो पहले आपको पता ना चाहिए 1 येर में 1 डे में इतने कर रही है तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए 1 येर इस इकल टो 365 डेज और फिर आप 4,685 को किसे multiply करेंगे 365 से तो इस तरह सी ये question हो जाएगा आपका 8 नमबर question देखिए प्राइज ओफ एक कंप्यूटर इस रुपीज 49,000 फाइंड दा कॉस्ट ओफ 126 से कंप्यूटर वो कह रहा है एक कंप्यूटर की जो रेट है वो कितनी है 49,000 और ऐसे ही 126 कंप्यूटर की कॉस्ट कितनी होगी 8 नमबर question है आपका इसमें आप लिखें कॉस्ट ओफ वन कंप्यूटर 49,000 कॉस्ट ओफ कितने ऐसे कितने कंप्यूटर चाहिए 126 कंप्यूटर 49,000 multiply by 126 अब हम multiply करेंगे इसका 49,126 अब इससे expanded form में change कर लो 126 का expanded form क्या जाएगी 100 plus 20 plus 6 6 से multiply किया है तो 6,0,0 6,0,0,6,0,0 6,9 जा 54 4,5 केरी और 6,4 जा 24 और 5,29 अब क्या लिख देंगे हम 20 से multiply करेंगे तो अब 0 0 जा जाएगा अब 2 से multiply करेंगे 2,0,0,2,0,0,2,0,0 2,9 जा 18 8,1 carry 2,4 जा 8 और 1,9 अब हैंडेट में कितनी 0 है 2,0 है तो पहले वो लिखेंगे उसके बाद 1 से multiply करेंगे 1,0,0,1,0,0,1,0,0 1,9,9 जा 1,4 जा 4 अब हैं अब हम इस सब को क्या कर देंगे प्लस कर देंगे 0 का 0,0,0,0,0,0,0,0,4 ख 4 9 और 8 17 का 7 1 carry 1 और 2 3 3 और 9 12 12 और 9 12 और 9 होगे 21 1 2 carry 4 और 2 6 रिपेट कर देती हूं मैं इसको प्लस करेंगे इन सबको 0 0 0 4 और 0 0 4 हो जाएगा 9 और 8 17 का 7 1 carry 1 और 2 3 3 और 9 12 में 9 add किया तो 21 21 का 1 2 carry 4 2 6 इस तरह से क्या हो जाएगा आपके किते रुपए जाएगे 61 74,000 ठीक है इस तरह यह आपको questions करने हैं जिस बच्चे को कोई problem होगे मुझस से question whatsapp पे बोच सकता है और इसके अलावा जो बाकी की question है आप सभी बच्चों को इसमें 10 तक question 1 to 10 questions solve करने है और जिसको कोई problem हो मुझसे पोस सकता है इससे related कुछ और questions भी है जो मैं next video मैं बताऊंगी क्योंकि आप एक साथ ही सारे करवा दूँगी तो आप करोगे नहीं ठीक है इसलिए आप लोगों को मैंने 10 तक question करवाए है 1 to 10 1 to 10 में से मैंने कितने 5 question मैंने बता दिये 5 आपको करने तो सभी बच्चे बहुत अच्छे से इनको solve करेंगे और जो भी problem होगी मुझसे whatsapp पे कुछ लेंगे थैंक